चली क्लास शुरू करते हैं इस टॉपिक का CV3 – Poly Halogen Compounds Part 1 तो क्लास अगर हम Poly Halogen Compounds की बात करें तो Poly Halogen Compounds ऐसे Compounds होते हैं या यूँ कहें कि ऐसे Carbon Compounds होते हैं जिनमें एक से जादा Halogen Atoms प्रेजेंट होते हैं For examples, Dichloro-Methan जिसमें 2 क्लोरीन है Trichloromethena जिसमें 3 chlorine है और Tetra-cloromethena जिसमें 4 chlorine atoms है और students यह ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ chlorine नहीं हो कौई और भी Halogen atom हो सकता है आये देखते हैं कि Dichloromethen क्या होते हैं चलिए शुरू करते है Dichloromethen तो class अगर हम Dichloromethen के structure की बात करें तो वो कुछ इस प्रकार से होता है जो लगभग tetrahedral structure है और इसमें दो chlorine atom होते हैं carbon के साथ attached और इसी molecule को हम बोलते है dichloromethane इसको हम एक और नाम से भी जानते हैं और वो नाम है methylene chloride अगर हम dichloromethane के uses की बात करें तो class इनका use होता है aerosols में propellant की तरह और इनका use होता है paint remover में यानि कि इन से हम ऐसे substance बना सकते हैं जो paint को remove करने में helpful होता है इसके अलावा इनका use होता है drug manufacture में as a solvent और इनको हम use कर सकते हैं metal cleaning में या metal finishing में as a solvent तो class ये तो आप देख चुके हैं कि dichloromethane के uses क्या हो सकते हैं बट इनके कुछ harmful effects भी होते हैं आज़े देखते हैं कि वो क्या है अगर methylene chloride की एक particular concentration air में पहुँच जाए तो उससे क्या हो सकता है class इस से देखने और सुनने की जो हमारी छमता है वो परभावित हो सकती है इस से dizziness होती है nausea होता है इसके साथ साथ हमारे fingers और toes में numbness आ सकती है अगर हमारी skin और eyes का dichloromethane के साथ direct contact होता है तो class उससे intense burning हो सकती है mild redness of skin हो सकता है यानि कि skin पे red clear के धब्बे पड़ सकते हैं और cornea तक burn हो सकता है आईए अब बात करते हैं trichloromethane की तो class अगर हम structure की बात करें तो यहाँ पर structure दिया गया है आप देख सकते हैं इसमें 3 chlorine है और 1 hydrogen है carbon से attached और ये भी लगबग tetrahedral structure ही होता है और class trichloromethane का एक और बहुत famous name है जो है chloroform अगर हम trichloromethane या chloroform की कुछ properties की बात करें तो class ये colorless होता है बट तब जब ये pure form में हो volatile होता है यानि कि अगर इसको हलकी से भी heat मिले तो ये vaporize हो जाता है इसकी smell sweet होती है और ये एक dense liquid है अगर हम trichloromethane यानि कि chloroform के uses की बात करें तो इसका use बहुत बड़े पैमाने पर होता है solvent के रूप में ये fats के लिए alkaloids के लिए और iodine के लिए बहुत अच्छा solvent होता है class chloroform का एक और बहुत बड़ा use है और वो use है freon जैसे refrigerant बनाने में जैसे की R22 इसके साथ-साथ chloroform का use surgery में भी as anesthetic compound के रूप में होता आया है लेकिन इसके toxic nature के कारण अब इसको replace कर दिया गया है less toxic ether से चलिए class अब बात करते हैं trichloromethane के health risk की तो class इससे क्या होता है जो हमारा central nervous system होता है वो depressed हो जाता है इससे dizziness feel होती है और हम fatigue महसूस करते हैं इसको inhale करने से headache होता है और अगर जादा inhale कर ले तो liver और kidneys damage हो सकती है class chloroform के health risks produce करने का एक और बहुत ही main reason होता है वो ये है कि जो chloroform है अगर वो sunlight के उपस्तिती में रख दिया जाए तो वो phosgene जैसी gas produce करता है तो class अगर chloroform है और वो air में उपस्तित oxygen से reaction करता है sunlight की presence में तो वो वनाएगा carbonyl chloride जिसको हम phosgene gas भी कहते हैं और साथ में HCL अब class ये जो phosgene gas है ये एक poisonous gas होती है तो इसका मतलब यदि chloroform को खुला छोड़ दिया जाए तो वो poisonous gas phosgene प्रड्यूस करेगा आए एक लास बात करते हैं एक और important compound tri-iodo methane की तो class अगर हम इस structure की बात करें तो वो कुछ इस प्रकार से है लगभग tetrahedral और tri-iodo methane को हम iodophone के नाम से भी जानते हैं tri-iodo methane को पहले antiseptic की तरह use किया जाता था और class इसकी जो antiseptic property थी ये इसके खुद की वज़ा से नहीं थी tri-iodo methane एक ऐसा compound है जिसमें से बहुत ही objectional याने की गंदी smell आती है इसी लिए एक बहुत ही अच्छा antiseptic होने के बावजूद tri-iodo methane को as an antiseptic use नहीं किया जाता है इसकी जगा पर iodine के और other compounds बना लिए गए है